हेलो प्रेंड्स, वेलकम तो मा योटूब चनल, आज हम आपको आपके कीचन में एक ऐसी चीज प्रेजन्ट होती है, जिसका आप यूज करके अपने ब्लड सुगर को कंट्रोल कर सकते हैं, आप हर्ट एटेग को कम कर सकते हैं, हर्ट स्रेड जितनी भी बिमारिया होती हैं, उ इतने भी खतरनाग बिमारिया होती हैं, उन सभी को वो कंट्रोल करता है, वो है जिंजर, आज हम जानेंगे, अद्रक के क्या-क्या फाइदे होते हैं, अद्रक को कैसे यूज करना है, आज हम आपको सब बताएंगे, इसलिए अद्रक खाना सुरू कर दीजे, ताकि जितने भी खतरनाग बिमारिया हैं, उन सभी चीजों से यह क्या करें, जिंजर आपके बॉड़ी को प्रोटेट है, जिंजर के अंदर जितने भी न्यूट्रिशन सप्लिमेंट्स प्रेजंट होते हैं, वो सारी चीजे क्या करते हैं, आपके बढ़े हुए कोलेस्टॉल को आपका अगर ब्लड प्रेशर हाई हो रहा है, या ब्लड सुगर लेबल बढ़ रहा है, उन सभी को क्या करते हैं, कंट्रोल करने में बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट रोल प्ले करते हैं, और मेन हैं इसके अंदर एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंप्लामिंटरी जिसे इसके और भी ज्यादा बेनिफिट्स क्या होते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं, तो क्या क्या बेनिफिट्स हैं, पहले वो हम जानते हैं, फिर आपको लाश के में बताएंगे कि आपको अधरक खाना कैसे हैं, अधरक को अलग-अलग तरीके से आप इसका यूज कर सकते ह बैनिफिट जो है आपके बॉड़ी में जो भी जम्स हैं जो भी पैथोजेल हैं जो अलग-अलग कार की विमारियां को आपको अधरक लेना हैं तो अगर आप अधरक ले रहे हैं तो यह आपकी body में जितने भी jumps होते हैं, उन सभी को यह क्या करता है, kill कर देता है, next जो है, keep our mouth healthy, mouth में भी कभी कभी कीडे लग जाते हैं, या दासरने लगते हैं, जिसकी ओज़े से आगे जाकर बहुत बिमारियां होती है, तो यह क्या करता है, आपके mouth को भी healthy रखता है, अगर आपको mouth ulcer की problem ही, आपको छाले बार बर निकल रहे हैं, उसकी problem है, या बहुत लोग होते हैं, जिनके mouth मूँ से बदभू आती है, गंदी सिस्मेल आती है, तो उन सभी चीजों को कम करने के लिए भी आप अधरक ले सकते हैं, तो mouth को आपको healthy रखने के लिए आप अध से उनको क्या होता, वामिटिंग उल्टी होने लगती, उस condition में आप क्या करिए, छोटा सा अधरक का टुकड़ा लीजिए, उसे घर से ही मतलब आपको रोष्ट करके लेका है, छोटा छोटा अधरक की टुकड़े, और उसके बाद जब आपको ऐसा feel हो कि हमें वामिटिंग होने वाली हैं, उल्टी होने वाली, तो आप उस अधरे की टुकड़े को मुह में रखके अराम से बैठे रहेगी, और आपको तक उल्टी मतलब वामिटिंग फील ही नहीं होगा, आपको उल्टी का चरा सभी एहसास में होगा, तो अधरक का टुकड़ा आप मुह में अगर हैं, तो आपको जल्दी वामिटिंग नहीं होगी, वामिटिंग की प्रॉबलम है, तो आप अधरक का टुकड़ा मुह में रखे रहे हैं, आपको उल्टी आएगी ही नहीं, उससे भी बहुत ही जादा इंपोर्टेंट रोल प्ले करता, अगला जो है वो है अधराइटिस, अगर अधराइटिस की प्रॉबलम है, आपके घुड़नों में, इंफ्लामेशन है, जॉइंट में सूजन है, तो उस कंडिशन में भी अगर आप अधरक ले रहे हैं, अधरक की चाय ले रहे हैं, या अधरक को आप डारेक्टे, इन डारेक्टे, किसी भी तरीके से अगर आ एस रेडियोजा, ये कैंसर पोजिंंग वाइरस क को डेमेज elder और जिससे कैंसर होने के चांस इसको आपको कैंसर होने की चांस सबहुआ या अगर आपका blood sugar level बढ़ चुका है उसे भी वो control करता है अपने blood sugar level को control करने के लिए you have to use a ginger next benefit is low the cholesterol cholesterol को कम करता है अगर आप अधरक ले रहे हैं तो यह क्या करेगा आपकी cholesterol को कम करेगा अगर आपकी arteries में जो है fatty substance store हो रहे हैं जिससे आपका cholesterol बढ़ेगा वो क्या करता है आपकी arteries को neat and clean कर देता है जिससे आपका cholesterol level control में आ जाता है अपने cholesterol को भी control करने के लिए आप अधरक का यूज़ कर सकते हैं next benefit is supported against disease जितने भी खतरनाग विमारिया होती है चाहे हो heart attack हो चाहे हो cancer हो चाहे हो AIDS हो और भी जो छोड़़शटी में फीबर होना यह common cold की problem यह अधर भी body म क्यासी बहुत सारी infections हो जाते हैं उन सभी चीजों से यह क्या करता है prevent करता है तो अगर आप अधरक ले रहे हैं यह body में जो भी खतरनाग विमारिया होती है उन सभी चीजों से आपकी body को prevent करेगा next benefit is relief and digestion आपके digestive system को strong करता है आपके digestion process को strong करता है अपने digestive system को strong करने के लिए अपने digestion process को strong करने के लिए you have to use a ginger daily आपको अधरक देली लेना ही लेना है कुछ ऐसे चीजे होती हैं जो हमारे kitchen में तो available है लेकिन हमको उनके फायदे के बारे में नहीं पता है किसके क्या क्या फायदे होती है इसको कैसे use करना है तो फायदा जानना बहुत जरूरी है यह क्या होगा वह benefit हो जाएगा next is good for heart आपके heart के लिए बहुत अच्छा है अगर आप अधरक लेते हैं तो body से cholesterol को कम कर देता है body में अगर extra calorie हो रही से आपका weight बढ़ रहा है इसमें तो बहुत relief देता है जो भी अगर video सुन रहें कर उनका weight बढ़ चुका है उन्होंने को अधरक का पानी पीना कैसे बनाना है अभी बताएंगे अधरक का पानी पीएंगे अगर आप आपकी body में extra calorie वही तो उसी की वज़े से तो आपका weight increase हो रहा है तो आपके digestion process को भी strong करेगा extra calorie को भी burn कर देगा तो आपका weight नहीं बढ़ेगा next जो है good for liver kidney skin body मतलब हर सीज के क्या है यह अधरक बहुत ही अच्छा है तो मतलब अधरक कितने सारे इसके benefits है तो अधरक खाये और सारे benefits आपको मिलेंगे आप अपनी body को maximum of the disease से prevent कर सकते हैं कैसे खाना है अधरक पानी कैसे बनाना है अधरक लीजे इसे अच्छे से ग्राइंड कर लीजे ग्राइंड करने अधरक का बाद चितना पानी आप पी सके घौट दो घृत तीन खुड चितना पी सके अक कॉडिंग टो मी आप जो है क्या करिए आधरक पानी अधरक पानी लेजी एक पानी से उसे है क्या किसी भी आप पेर टेंसल में डाल देजिए उसक Также आपने अधरक को घृइंड किय उसमें डाल देज़े उसपानी केंदर गयास को मीडियम रखिये कम से कम 5 मिनट उबाना है जब तक अधरक का रश यस पानी के अंदर नहीख फिर क्या करिआ आप शहान दीजये चांगर अगर आप दिन दो बार इस तरीके से अध्रक का पानी पीते हैं तो तो पहले तो बता दिया जो अपने वेड को कंट्रोल करना साथ है वो इस तरीके से अध्रक का पानी पी सकते हैं और भी लोग भी अध्रक का पानी डेली पी सकते हैं इन सभी बिमारियों से खुद की बॉड़ी को प्रिव ठुकड़ा आप खा लीजे इस तरीके से भी आपके लिए फाइदे मंद होगा या फिर आप उसे डाल में डाल के खा सकते हैं उस तरीके से डाल के खाना उसे अलग खाना बहुत दोनों में डिफरेंस हो जाता है लेकिन आपको खाना ही खाना की बॉड़ी में जाना चाहिए बस, ये important होते हैं. बस आपकी बॉड़ी में अगर अधरक जा रहे है, अधरक वाली चाय भी आप पी सकते हैं. अधरक की चीनी वाली चाय आपको नहीं दाल कर पीते हैं तो आपके लिए बहुत ही जादा अच्छा मतब तीन से चार तरीके मैंने आपको बता दिये कि आप अगलके कैसे यूज्ज कर सकते हैं तो बस अग्रक का यूज करिए उसे कीचन में वह सोपीज के लिए नहीं रखना है उसे यूज करना है और जितने भी इ प्रेंजरस डिजीज होती हैं उन सभी चीजों से आप अपनी बॉड़ी को प्रोटिक्ट कर सकते हैं चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन का बटन प्रेस करके वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेयर करें तो फिर मिलेंगे इस तरीके सो और भी अच अपने थैंक यू